जय सिया राम दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सभी करंट आईपीओ के करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। और सभी मेन बोर्ड और एसएमई आईपीओ को मैं इस वीडियो में कवर करूंगा, तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर हम सबसे पहले Neelam linens and garments IPO की बात करें तो यह आईपीओ लगभग बानवे गुना सब्सक्राइब हुआ था और इस आईपीओ का जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो दस रुपये के आसपास चल रहा है, तो लगभग बयालीस परसेंट के आसपास इसका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिल रहा है। और इस आईपीओ की जो लिस्टिंग है वो अट्ठारह नवंबर के दिन मार्केट में होने वाली है। मार्केट में और ज़्यादा गिरावट नहीं आती है, हो सकता है कि यह आईपीओ हमें चालीस से पचास परसेंट के प्रीमियम पे लिस्ट होता हुआ नजर आ सकता है। तो इसके बाद अगर हम जिंका लॉजिस्टिक यानी कि blackbuck ipo की बात करते हैं तो इस आईपीओ को अप्लाई करने का आज दूसरा दिन है और इसका जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो जीरो ही चल रहा है। तो कोई ग्रे मार्केट प्रीमियम में इसकी कोई ज़्यादा डिमांड नहीं चल रही है, तो ग्रे मार्केट प्रीमियम की मार्केट पे और काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बना हुआ है। इसकी वजह से मोस्टली आईपीओ का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है या तो बहुत ही कम चल रहा है या फिर जीरो के आसपास चल रहा है। onyx biotec ipo की बात करें तो इस आईपीओ को भी अप्लाई करने का आज दूसरा दिन है और इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो पंद्रह रुपये के आसपास चल रहा है, जो कि टोटल पच्चीस परसेंट के आसपास फिलहाल देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा ग्रे मार्केट प्रीमियम इस आईपीओ का हमें देखने को मिल रहा है। इकसठ रुपये का इसका इशू प्राइस है, उस पर पंद्रह रुपये का लिस्टिंग गेन अलग से आपको ये दे सकता है। तो इसकी जो लिस्टिंग है आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग छिहत्तर रुपये के आसपास हो सकती है। इसके बाद अगर हम रोजमर्रा डिजिटल सर्विसेज आईपीओ की बात करें तो यह आईपीओ हमारा अठारह नवंबर से खुलने जा रहा है। आईपीओ का जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो बाईस रुपये के आसपास चल रहा है, जो कि टोटल पंद्रह परसेंट के आसपास फिलहाल देखने को मिल रहा है। अगर हम NTPC green energy के आईपीओ की बात करें तो जब से इस आईपीओ का price band आया है इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम में लगातार गिरावट ही आ रही है, क्योंकि कंपनी ने अपने जो आईपीओ की वैल्यूएशन रखी है काफ़ी हाई रखी है, जिसकी वजह से भी इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम में काफ़ी गिरावट आ चुकी है। तो आज के दिन इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो तीन रुपए के आसपास चल रहा है, जो कि टोटल पौने तीन परसेंट के आसपास फिलहाल देखने को मिल रहा है। आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम हमें बिल्कुल ही खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद अगर हम लेमोसाइक इंडिया आईपीओ की बात करें तो यह आईपीओ हमारा इक्कीस नवंबर से खुलने जा रहा है। इसका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है तक जीरो पे ही चल रहा है। ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी ओपन नहीं हुआ है। लगता है कि जैसे जैसे इसके अप्लाई करने की डेट नज़दीक आती है इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम हमें खुलता हुआ नजर आ सकता है। इसके बाद अगर हम मंगल कंपोसोल्यूशन आईपीओ की बात करें तो इस आईपीओ को अप्लाई करने का आज लास्ट दिन है और इसका जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो गिर के सात रुपये के आसपास आ चुका है, जो कि टोटल लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास फिलहाल देखने को मिल रहा है। दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम पे काफ़ी प्रेशर देखने को मिल रहा है, तो हो सके तो आप अपना रिस्क मैनेजमेंट करने के बाद ही किसी आईपीओ में अप्लाई करने की सोचें। मार्केट का कुछ नहीं पता, उसमें कल को कुछ भी हो सकता है और हो सकता है कि आईपीओ को ग्रे मार्केट प्रीमियम में या तो काफ़ी तेज़ी आ सकती है या गिरावट भी आ सकती है, तो आप उस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए ही अपने सारे डिसीजन लें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।